ओम नमो भगवतेवा सुदेवाय हरे क्रिष्णा हेफिय भग्त्रों हमारे शास्त्रों के रचाईता महरेशी क्रिष्ण द्वेपायन वेद व्यास्ची स्वयम भीम सेन से निर्जला एकदशी की महिमा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि यदि कोई व्यक्ति किसी कारण वर्ष की सभी एकदशियों की व्रत का पालन ना कर पाये तो उन्हें इस निर्जला एकदशी का सम्पोन श्रधा और नियम पूर्वक का ठोरता से पालन करना चाहिए ऐसा करने से उसे बाकी सभी एकदशी तिथियों का पालन करने का फल स्वता ही मिल जाता है एकदशी तिथी परम भगवान शिरीक्रेश्न को अत्यन तप्रिय है और यह बात हमारे सभी शास्त्र एक स्वर में और उच्च स्वर में बार बार कहते हैं वर्ष भर में 24 बार एकदशी तिथी आती हैं और ये सभी समान रूप से महापातक नाशिनी और मंगल कारी हैं लेकिन कुछ एकदशी तिथी विशेश हैं और वर्ष में आने वाली ऐसी ही विशेश एकदशियों में से एक अत्यंत विशेश है पांडव निर्चलाई का दशी जिसे भीम एकदशी भी कहा चाता है और ऐसे ही सबसे पवित्र पांडव निर्चलाई का दशी इस वर्ष एक बार फिर आ चुकी है लेकिन उसके दिन को लेकर अभी भी कुछ संशे है कोई कहते हैं कि इस बार दो एक अदशी देथी है और कोई कहता है एक ही है तो आईए एक बार फिर हम आप के लिए शास्त्रों से प्रमान भूत श्लोग और प्रमार लेकर इन सभी सैंशे का समाधान लेकर आ चुके हैं तो आएए जानते हैं कि आखिर इस बार की एक अदशी का यह कन्फ्यूजन क्यों है और इसे सरलता से कैसे समझा जाए लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और जानकरी पसंद आएं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिगा और साथ ही बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिगा हे प्रियभक्तों पांडव निर्जला एक अदशी प्रतेक वर्ष जेष्ट मास के शुकल पक्ष में आती हैं और इस बार निर्जला एक अदशी का पालन हम करने वाले हैं 18 जून 2024 मंगलवार के दिन इस तिन भ्रह्म मुहरत का समय उत्तर भारत में हैं सुभा तीन बज़कर 47 मिनट पर और सूर्य उदए का समय हैं सुभा पांच बज़कर 23 मिनट पर अगले दिन यानिकी द्वादशी पर निर्जला वरत पारन का समय रहेगा प्रातहकाल 5 बज़कर 24 मिनट से लेकर 7 बज़कर 30 मिनट के बीच में और यह एकादशी तिथी का प्रारम हो रहा है 17 जून 2024 सुभा 4 बज़कर 43 मिनट पर और समाप्त होगी 18 जून मंगलवार को सुभा 6 बज़कर 24 मिनट पर हे प्रिय भग्तों देखिए आप सोच रहे होंगे कि जब एकादशी ति थी 17 जून सोंबार को सूरे उदय के समय में ही प्रारम हो जाती है तो फिर हम उसका पालन 17 को ना करके 18 को क्यों कर रहे हैं और कई जगह पर यही संशे फैला हुआ है कि आखिर 17 को एकादशी है तो फिर 18 को दोबारा एकादशी कैसे आ सकती है तो इसका उत्तर हमें मिल रहा है भविश्य पुरान में जहां कहा गया है 18 यदि दश्मी मध्रातरी को पार कर जाती है तो एक वैश्णब को उस दिन एकादशी व्रत का पालन ना करके द्वादशी पर व्रत का पालन करना च्चाहिए तो इस शलोग के आनुसार अगर आप पच्चान में देखेंगे तो इस बार की दश्मी तिथी 16 जून रविवार को मध्य रात्री पार करके 17 जून सौंग वार को प्रातह चार बज़कर 43 मिनर तक विस्तारित हो रही है इसलिए 17 जून को जो एकादशी तिथी है वह दश्मी मिश्रित एकादशी कहलाएगी गरुड पुरान भविश्य पुरान और शिव रहस्य में एक श्लोक आता है उद्यात प्राक्यदा विप्रा मुहुर्त दव्य सैयूता चंपून एकादशी नामा तत्रेव उपवसे दग्रिहो जिसका अर्थ है कि हे ब्रहमन यदि सूरे उद्य से 96 मिनट पहले एकादशी उपस्तित है तो वह पून और शुद एकादशी कहलाती है इस एकादशी के दिन एक ग्रिहस्त को भी उपवास करना चाहिए इस श्लोक के अनुसार अगर कोई एकादशी सूरे उद्य के 96 मिनट पहले यानि कि ब्रहमन मुहरत के समय में उपस्तित है तभी उसे शुद और पून एकादशी कहा जाता है तो 17 जोन को आने वाली एकादशी तिथी सूरे उद्य से 96 मिनट पहले यानि कि ब्रहमन मुहरत के समय में उपस्तित नहीं है क्योंकि उस दिन ब्रहमन मुहरत के समय में दश्मी तिथी चल रही है इसलिए 17 जोन को आने वाली एकादशी तिथी को पून शुद नहीं माना जा सकता और इसलिए उसके अगले दिन यानि कि 18 जोन को ही हम निर्जला एकादशी का पालन कर रहे हैं कूर्म पुरान नारत पुरान और विश्णु रहस्य में तो यहां तक बताया गया है कि केवल मुर्ख व्यक्ति ही दश्मी समिलित एकादशी व्रत का पालन करता है और उन्हें पिछले 12 वर्षों का एकादशी व्रत पालन करने का पल प्राप्त नहीं होता इसका सीधा अर्थ यह है कि यदि आपने इस बार गलती से भी दश्मी युक्त एकादशी का पालन कर लिया तो पिछले 12 वर्षों तक आपने जो भी एकादशी की है उन सभी का पुन्यवल शिन हो जाएगा नश्ट हो जाएगा और ऐसा हम नहीं यह शास्त्र कह रहे हैं हे प्रिय भक्तों तो देखिए ब्रह्म वहवर्थ पुरान में भी कहा गया है कि जिस प्रकार गंगा जल के एक पात्र में एक बूंद मदिरा मिल जाने पर वह त्याग के योग्य हो जाता है उसी प्रकार वह एक दशी जो सुक्षमता पूर्वक भी दश्मी से योग्त हो जाए तो वह भी त्यागने योग्य बन जाती है विशेशकर जो भगवान शिरी विष्णों की अरात्मा करने वाले वैश्णव हैं उन्हें इस बात का अवश्य ध्यान दखना चाहिए कि वे कदापी दश्मी युकत एकदशी का पालन ना करें इस बात को समझने का सबसे सरल उपाई यह है कि जब दो एकदशी तिथियां आए तो सदैव दूसरी एकदशी तिथि का पालन करें तो हेप यह भगतों हम आशा करते हैं कि इस बार की पांडव निर्जला एकदशी को ल कब है और क्यों है जे हां इस बार निर्जला एकदशी का पालन हम कर रहे हैं 18 जोन 2024 मंगलवार के दिन प्रतेक वर्ष जेश्ट मास के शुक्लपक्ष में आने वाली यह निर्जला एकदशी का पालन करते समय मुनुश्य को अत्यंत साब्धान रहना होता है और यह वर्ष क सबसे बड़ी एकदशी तिथी मानी गई है क्योंकि यही वह एकदशी है जिसका पालन करने से वर्ष की सभी एकदशी पालन करने का फल तो मिल जाता है लेकिन बाकी सभी एकदशी तिथी में अगर आपसे कोई भी भूल भी हो गई हो या पिर गलती से पारण का समय निकल या आपको पता नहीं रहा और किसी भी एक अदशी में आपने कुछ अन युक्त बदार्थ खा लिया तो निर्चिला एक अदशी एक सुवर्ण अफसर है अपने उन सभी अपराधों के लिए क्षमा याचने करने का और इन सभी पूर्व पुन्यों को पुनह अर्चित करने क निर्चिला एक अदशी के दिन अन के साथ साथ जल का भी संपूर्ण त्यार करना होता है हम सब चानते हैं कि अभी गर्मी का समय है और ऐसे में बिना जल के रहना कितना मुश्किल होता है लेकिन यही वास्त्विक तपस्या है और उसी से हम भगवान के प्रति अपनी भक्त और कृत अग्यता को व्यक्त कर सकते हैं हे प्रियभक्तों उमेद करती हूं आपके लिए सारी जानकारी पलदायक सिद्ध होगी हमारे चैनल पर एक अदशी से संबंध संपूर्ण व्रत कथा भी सुनाई चाएगी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किय हैं तो क्रिपया अभी कर लीजें और साथ ही बैल आइकन को भी जुरूर प्रैस किचेगा ताकि हमारे चैनल पर आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए तो आईए इस आने वाली परमंगलकारी और सर्वश्रेष्ट पांदव निर्चलाय का श्रद्धा और नियम पुर्वक पालन करने के लिए अपने मन शरीर और चेतना को तयार करते हैं और इस महा उत्सव को भव्य रूप से मनाते हैं हरे कृष्णा